जब मैं छोटा बच्चा था, बड़ी शरारत करता था, मम्मी पापा कहते थे गवर्नमेंट जॉब्स के लिए पढ़ ले। चार साल लगाए मैंने, उसमें मैं पास नहीं हुआ। उसके बाद या तो मैंने इंजीनियरिंग ली या फिर मैंने केमिकल, मैकेनिकल, आईटी जो मर्जी लिया, बहुत साल काम किया। उसके बाद मुझे समझ में नहीं आया, अब मुझे लग रहा है digital marketing कर लेता हूँ। सर मैं करूँ या ना करूँ? ओके ओके। आपने कभी ये सोचा है ये बात? मतलब मैंने आज आज का दिन बड़ा फ़नी था क्योंकि आज मैंने करीबन पच्चीस तीस लोगों से बात करी एंड पच्चीस तीस लोगों में से I am not even surprised to find कि एक ही क्वेश्चन बार बार आ रहा है, बार बार एक ही क्वेश्चन आ रहा है, which is strange and funny. And what is that question? That question is, अच्छा नंबर वन scope है, नंबर वन कितना टाइम लगेगा for a particular salary to reach, number three क्या मैं एग्जिस्टिंग जॉब छोड़ के अगर जाऊंगा तो मुझे वो डिप मुझे डिप तो नहीं मारना पड़ेगा, एंड नंबर फोर जॉब्स ख़त्म हो रही हैं क्या? And when I ask them कि भाई तुम digital marketing क्यों करना चाहते हो, you know I get the same answer all the time, which is very very funny. I I get to hear पैसा है इसमें, पैसा है। आज तो एक लड़के ने तो हद ही कर दी, मतलब मैंने उसको समझाया, वो समझ गया। उसके बाद उसने मुझे बोला ना मैं दो चीज़ें करने की कोशिश कर रहा हूँ, मुझे कोडिंग में जाना है, मुझे कोडिंग बहुत अच्छी लगती है, पसंद आती है, बट ना मैंने फिर फेसबुक पे क्राफ्टशाला की ऐड देखी और सर मुझे अब लग रहा है मैं क्राफ्टशाला कर ले। अच्छा, मैंने कहा कब से कर रहे हो कोडिंग? तीन महीने से कर रहा हूँ। ओके गुड गुड। तो क्राफ्टशाला क्यों जाना है? क्योंकि पैसे ज़्यादा है। एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, India में digital marketing की industry is going to be sixty billion dollars today और in the next ten to twelve years. ठीक है, आज की डेट में भी दी एड स्पेंड्स और इंडियन एड स्पेंड्स जो digital marketing और मीडिया स्पेंड्स होते हैं that is easily fifteen billion. तो ये साठ सौ बिलियन पे भी जाएगा, इसमें तो कोई मतलब शक है नहीं। Forty five million people I have still not connected to the internet in India. तो दूसरी बात तो कि जो लोग ये कह रहे हैं कि भाई जॉब्स ख़त्म हो जाएंगे, मुझे नहीं समझ में आ रही ये तुम्हारा क्या बेसिस, मतलब आप लोगों ने रीजनिंग रिसर्च नहीं करनी और मतलब किसी यूट्यूबर ने बोल दिया कि जॉब्स नहीं होंगे आगे तो जॉब्स नहीं होंगे, क्यों? क्यों? क्योंकि यूट्यूबर ने बोल दिया। वाह भाई चाचा, थोड़ा दिमाग लगाइए। आपने यूट्यूब देखना बंद कर दिया क्या? आपने फेसबुक चलाना बंद कर दिया क्या? आपने ब्लॉग्स पढ़ना बंद कर दिया क्या? तो scope काहे ख़त्म हो रही है? कभी ख़त्म नहीं हो रही। नंबर वन, तो scope का क्वेश्चन तो पूछ मत लेना मुझे कोई फ़ोन पे, ठीक है, कोई नहीं पूछेगा। scope है, थी, आगे भी रहेगी, सौ साल हज़ार साल, जब तक इंटरनेट है रहेगी। मेटावर्स आए जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इंटरनेट है तो रहेगी। नंबर टू, जब भी आप एक फील्ड के डिसीजन को इस बेसिस पे ले रहे हैं कि इसमें पैसा बहुत ज़्यादा है, वो पैसा आपको नहीं मिलेगा अगर आप उस फील्ड में अच्छे नहीं हैं। अगर कोडिंग का, का market size is hundred billion dollars, you are not going to get even zero point zero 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 one percent if you are not good at that bloody coding job. अगर digital marketing का इंडस्ट्री का साइज India में फिफ्टी बिलियन डॉलर्स है तो आपको zero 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 one percent भी नहीं मिलेगा if you are not good at your job. And how will you become good at your job? जब आपको किसी जॉब में इंटरेस्ट होगा। अगर आपको किसी जॉब में इंटरेस्ट ही नहीं है तो आप उसमें कभी स्किल्ड हो ही नहीं सकते। आप स्किल्ड होगे नहीं तो आप वो क्वालिटी प्रोड्यूस करोगे नहीं, क्वालिटी नहीं होगी तो सैलरी नहीं बढ़ेगी, पेमेंट नहीं मिलेगी, फ्रीलांसिंग इनकम नहीं आएगी। जेन्युइनली कभी अपने आप से पूछा है कि मुझे अच्छा लगता है एड्स देखना, कि मुझे अच्छा लगता है वीडियोस देखना, मुझे अच्छा लगता है ब्लॉग्स पढ़ना, मुझे अच्छा लगता है कोरा आंसर्स, मुझे अच्छा लगता है एनालाइज करना कि इस कंपनी ने जो एड बनाई है मेरे सामने, कलर्स की, model, text, font, drop shadow, copy, headline, title, description, link, link के अंदर पैरामीटर्स, अच्छा लगता है। क्या मैं भी किसी कंपनी के लिए उस लेवल से सोच सकता हूँ क्या? क्या मैं भी किसी कंपनी के प्रोडक्ट को अपने कस्टमर्स तक पहुंचाने में, डज that excite मी? नहीं। राजकुमार हिरानी जी ने इतनी अच्छी मूवी बनाई थी थ्री इडियट्स, कूड़े में फेंक दो साला। वही रैंचो वाली हरकतें बार बार, वही रैंचो वाली हरकत, वही रैंचो वाली हरकतें। नहीं सर, सब छुपा के रखते हैं सर, अब याद नहीं, हम आप हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, हम याद कर लेंगे, हमें इंटरेस्ट की ज़रूरत नहीं है सर, हम याद कर लेंगे, हम ज़बरदस्ती ज़बरदस्ती लाइक कर लेंगे digital marketing. क्यों? उसमें पैसा है। क्या आपको ऐसी जॉब करनी है पूरी लाइफ जिसमें आप फुल डे एक डेस्क पे बैठ के अपने आप को ऐसे फोड़ेंगे लैपटॉप की स्क्रीन के सामने कि मैं ये क्या कर रहा हूँ, मुझे नहीं पसंद ये सब, राइट? करना चाहते हैं? वो बेचारा कह रहा है मुझे मुझे कोडिंग पसंद है, मैंने उसका कोई सी डैक का एग्ज़ाम दिया था, उसमें मेरे अच्छे नंबर आए। अब एक घंटा नहीं फ़र्क पड़ता, एग्ज़ाम्स से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Exams is not real life, get this thing straight.
सो टू अंडरस्टैंड क्या digital marketing मेरे लिए है, you have to first think with a straight mind. भाई धीरज ने कुछ वीडियोस बनाए हैं, अभी आई बटन पे पहले जाके सारे देखो, job duties, roles, responsibility study करो, ठीक है। उसके बाद इंटर्नशिप का वीडियो देखो, उसके बाद जो मैंने प्राइमरी चीज़ें बताई हैं, English language skills, personality skills, communication, presentation skills, ये सारी चीज़ें समझो, पढ़ो, इनको रिसर्च करो, देखो, ठीक है। And then ask yourself, I am signing up for this, am I ready, am I ready, am I ready to give five years of my life into something without huge income for the rest of my life, am I ready? क्या अगर मैं आपको ये बोलूँ कि यार पाँच साल तक तू वही बीस पच्चीस हज़ार रुपये ही कमाएगा, लेकिन जिस दिन तेरा पोर्टफोलियो बन गया उस दिन तू इलॉन मस्क बन जाएगा इस इंडस्ट्री का। Are you, does that excite you? If it does, please take digital marketing, please enroll whatever course, यार मेरे से करो, जहाँ मर्जी से करो, I don't care, do it. But if that pinches you, अगर आपको लग रहा है नहीं मैं रोज़ रोज़ क्यों सीखूंगा, रोज़ रोज़ क्यों इंग्लिश पढ़ूंगा, रोज़ रोज़ क्यों ब्लॉग्स देखूंगा, रोज़ रोज़ क्यों कैंपेन्स देखूंगा, नहीं मुझे तो स्टैंडर्ड काम चाहिए, मेरे को पाँच में छुट्टी चाहिए, मुझे घर जाना है, मैं छुट्टी में मेरी वाइफ वेट कर रही है, मेरे बच्चे वेट कर रहे हैं, पागल है। गलत जगह जा रहे हो, फंसोगे, मरोगे। तुम भाई जाओ, तुम वापस से अपनी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो, तुम्हारी बस की नहीं है, ठीक है। सो बिल्कुल भी स्टैटिक फील्ड नहीं है, बिल्कुल भी इजी काम नहीं है, एक्साइटिंग बहुत ज़्यादा, क्रिएटिव बहुत ज़्यादा, चैलेंजिंग बहुत ज़्यादा, मज़ा आता है, मुझे तो आता है। तो सबसे पहले फिगर आउट करो मुझे मज़ा आ रहा है, आ रहा है मारो कूदी, और नहीं आ रहा ना और फालतू में पचास पचास हज़ार के कोर्स कर रहे हो ना, या एक एक लाख रुपए के, चाहे उसमें गारंटी हो या ना हो, मरोगे। और जो लोग क्राफ्टशाला ये ऐसे गोते मार रहे हैं ऐसे, ओए होए होए, अरे टेस्ट पास कर लिया, नौकरी लगेगी, <laughs> नहीं लगेगी। वो प्रोग्राम इतना रिग्रेस है ना, एफ एम एस और आई आई टी के बंदों ने बनाया, ठीक है। क्लास अटेंड करके अगर तुमने कैमरा ऑफ करके करना है ना, तो मेरे को दे दे यार चौदह हज़ार रुपये, मैं इन्वेस्ट करूँगा उसको, तेरे को और डबल करके दे दूंगा तेरे को दो साल में, मेरे को दे दे, मेरे को दे दे, मत ज्वाइन कर, बता रहा हूँ। अगर आपने ये है कि यार ठीक है यार सुबह आठ घंटे पढ़ा है, बंद करो, उसके बाद मेरे को दे दो पैसे, मेरे को दे दो, तो ये भगवान नहीं बन जाओगे कोर्स करके, समझे मेरी बात। सिर्फ एक लेवल ऊपर चले जाओगे, लेकिन सीढ़ियाँ जो है ना वो सौ लेवल्स की हैं और हर लेवल पे कमर तोड़ मेहनत है। और सिर्फ digital marketing में क्यों, किसी में भी ले लो, data science, artificial intelligence, machine learning, Excel, Excel तक में मेहनत है।
Human relations, human resources, marketing, sales, finance, C F A, C A, C M A, सब कहाँ मेहनत नहीं है मुझे बताइए, कहाँ मेहनत नहीं है? किसने बोला आपको कि digital marketing कर ले आसान है? आसान तो बिल्कुल कतई नहीं है आसान। ये अपने दिमाग में हटा लो इस बात को, आसान आसान नहीं है। और जो चीज़ घर पे बैठ के होती है इसका ये मतलब नहीं है कि वो चीज़ आसान है। इसका इसका मतलब सिर्फ ये है कि तुमको ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है, बस इसका इतना ही मतलब है, और सब और कोई मतलब नहीं है। आसान नहीं है वो चीज़, आसान मत बनाइए प्लीज़। और जो लोग ये आसान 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 करते रहते हैं और वही पप्पू वाली इमेज लेके अपनी कंपनीज में जाते हैं, तुमको फिर आसान नौकरी ही मिलेगी, फिर तुम बैठ के बैकलिंक्स ही बनाना वहाँ पे। फिर मत बोलना कि digital marketing में growth नहीं है, तुम्हारी गलती है। You did not. So mentally prepare हो जाइए, क्लैरिटी ऑफ थॉट रखिए, बोलिए कि जो भी चैलेंज आएगा कर लूँगा, बोलिए कि अगर क्रिएटिव नहीं हूँ तो कोई बात नहीं, क्रिएटिविटी भी आ जाएगी, और जाओ और करो। डोंट सेटल. ये ये सेटल बंद करो, सेटल सेटल होना सेटल होना, पागल हो क्या यार तुम? तीस पैंतीस साल के तुम लौंडे हो, पच्चीस साल के लौंडे, तुम्हें सेटल होना है? सेटल होना है तुम्हें? क्यों? तुम पे कोई सास भी कभी बहू थी का सीरियल बन रहा है क्या? ये सेटल वेटल बंद करो नाटक। बोलो भाई चैलेंज है, लूँगा, करूँगा, इंग्लिश आएगी वो भी करूँगा, कोई भी कोई भी अगर और एक्सटर्नैलिटीज़ आएगी उसको भी फेस करूँगा, जो जो प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट्स होगी उसको करूँगा, असाइनमेंट्स टाइम से करूँगा, चाहे मेरा कोर्स चाहे जिसका मर्जी कोर्स जो भी है, भाई जान लगा दूंगा उसमें, बस इतना ही रखो बस। और ये ओवर एनालाइज करना, कल को जॉब ख़त्म हो जाएंगे, कल को ये हो जाएगा, अरे यार तुम्हें कल का नहीं पता कुछ, तुम इतना दस साल आगे का क्यों सोच रहे हो, अपना दिमाग ख़राब कर रहे हो। जो होगा दस साल बाद पूरी दुनिया के लिए होगा ना, तुम्हारे अकेले के लिए तो नहीं होगा। अगर जॉब्स ख़त्म होंगे तो पचास हज़ार लोगों की नौकरी और जाएगी। ये गवर्नमेंट पागल है, दुनिया पागल है, अमेरिका पागल है जहाँ से टेक्नोलॉजी आई है, नहीं तो तुम इतना होशियार मत बनो, कल ख़त्म हो जाएगी परसों। अबे भाई तू काम करो अपना, enjoy what you are doing, love it, own it, give it your hundred percent. यही तुम्हारी ड्यूटी है, और तुम्हारी और कोई ड्यूटी ही नहीं है यार। कैसी बातें कर रहे हो, मैं समझ में नहीं आ रही। और कोई ड्यूटी नहीं है तुम्हारी, यही ड्यूटी है, just do it. Alright, all the very best, take care, God bless you and dheeraj rakho.